नमस्कार दोस्तों, I S P C zone में आप सबों का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि आप उत्तर प्रदेश पीसीएस का एग्जामिनेशन देने जा रहे हो या उत्तर प्रदेश आर ओ ए आर ओ की परीक्षा देने जा रहे हो या उत्तर प्रदेश पुलिस की एग्जामिनेशन देने जा रहे हो, जहां पे भी उत्तर प्रदेश स्पेशल का प्रश्न पूछा जाता है वहां पे ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। ठीक है, हम लोग इस वीडियो के माध्यम से क्या करेंगे कि उत्तर प्रदेश के जितने भी महत्वपूर्ण मैप्स हो सकते हैं उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे। यदि मैप के माध्यम से कोई चीज़ को भी याद करेंगे तो आपको तुरंत याद हो जाएगा। ठीक है ना, तो हम लोग यहाँ पे मैप के माध्यम से पूरे उत्तर प्रदेश को पढ़ने वाले हैं। जैसा कि देख सकते हैं कि एक वीडियो हमने इस टाइप का और बनाया था जिसमें आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार मिला, मिला था, लेकिन ये वीडियो जो है बिल्कुल न्यू होगा और इसमें और ज़्यादा बढ़िया तरीके से इसको कवर करने के हम लोग प्रयास करेंगे। ठीक है, तो चलिए देख लीजिए हम लोग मैप के माध्यम से क्या-क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहला जो मैप होगा इसमें होगा उत्तर प्रदेश एक दृष्टि में, ठीक है, जो कि आप उत्तर प्रदेश के बारे में बस एक वीडियो में एक, एक मैप्स में जान लेंगे। फिर सेकंड जो मैप होगा वो होगा हमारा उत्तर प्रदेश का भौतिक विन्यास, ठीक है, शिवालिक क्षेत्र, भाबर क्षेत्र, गंगा यमुना क्षेत्र, ये सब हो जाएगा। फिर उत्तर प्रदेश का वर्षा वितरण हो जाएगा। उसके बाद फिर जो है उत्तर प्रदेश वन रिपोर्ट हो जाएगा। फिर उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख वनों के प्रकार हो जाएंगे, कौन-कौन से वन पाए जाते हैं। फिर उत्तर प्रदेश के पक्षी विहार हो जाएंगे, कौन से पक्षी विहार कहाँ पे है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। फिर जो है उत्तर प्रदेश के वन्यजीव विहार हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग उत्तर प्रदेश नदी तंत्र को पढ़ेंगे। इसके बाद हम लोग उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलों झील को पढ़ेंगे, ठीक है, कौन से झील कहाँ पे पाए जाते हैं। फिर उत्तर प्रदेश के रामसर स्थल को पढ़ेंगे, कौन से रामसर स्थल कहाँ पे हैं, ठीक है। फिर हम लोग जो है इसके बाद उत्तर प्रदेश के प्रमुख नदियाँ, अपवाह तंत्र, ये सब पढ़ेंगे। उसके बाद फिर हम लोग जो है उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांध को पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग यहाँ जो है उत्तर प्रदेश लघु एवं कुटीर उद्योग के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद जो है हम लोग यहाँ पे उत्तर प्रदेश प्रमुख शोध संस्थान के बारे में जानेंगे, कौन से शोध संस्थान कहाँ है, क्योंकि इससे भी प्रश्न पूछा जाता है। फिर इसके बाद हम लोग खनिज संसाधन को देखेंगे। उसके बाद हम लोग उत्तर प्रदेश ऊर्जा संसाधन को देखेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर जो है हम लोग उत्तर प्रदेश के दर्शनीय एवं पर्यटन स्थल को देखेंगे। इसके बाद हम लोग ऐतिहासिक स्थल को देखेंगे। इसके बाद उत्तर प्रदेश के महाजनपद को देखेंगे, कौन से महाजनपद कहाँ पे है, ठीक है। उसके बाद उत्तर प्रदेश का जो है सांस्कृतिक प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान एवं संग्रहालय को देखेंगे। उसके बाद प्रमुख मेले एवं उत्सव को देखेंगे। उसके बाद जो है हम लोग उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक कला को देखेंगे। उसके बाद उत्तर प्रदेश प्रमुख पत्र पत्रिका को देखेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर जो है हम लोग उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां देखेंगे, कौन से जनजाति उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। उसके बाद जो है इस टाइप इस टाइप से जो है हम लोग पूरे उत्तर प्रदेश को कंप्लीट करने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट एक बार वॉच कीजिए, ठीक है, एक से दो बार जरूर देखिए इस वीडियो को। अब मेरा, मेरा आपसे बस यही उम्मीद और यही हमारी विनती रहेगी कि आप एक बार कम से कम इस वीडियो को जरूर देखिए, ठीक है। और देखने के बाद आपको खुद पता चलेगा कि इसका वैल्यू क्या है। ओके, तो चलिए हम लोग बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और दोस्तों से भी इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इसका फायदा हो सके। और हाँ, यदि इसका पीडीएफ प्राप्त करना है तो हमारे Telegram ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। मैप में आप देखेंगे दोस्तों तो सबसे ऊपर की ओर जो होता है ये नॉर्थ होता है, ठीक है।
सबसे नीचे साउथ होता है, ठीक है, राइट हैंड की ओर ईस्ट होता है और लेफ्ट हैंड की ओर वेस्ट होता है। क्लियर? तो आप यहाँ पे ऐसे आप देख सकते हैं। यदि मैं नॉर्थ और साउथ की बात करूँ तो नॉर्थ और साउथ की जो लंबाई है 240 किलोमीटर है। कितना है दोस्तों? 240 किलोमीटर है, ठीक है। और सबसे उत्तरी जो जिला है यानी सबसे नॉर्थ में जो जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, वह है सहारनपुर। ओके, यहाँ पे आप मैप के माध्यम से देख सकते हैं, ये रहा सहारनपुर, ठीक है, तो सहारनपुर है। और सबसे जो दक्षिणी जिला है यानी कि साउथ में है, वह है सोनभद्र। क्या है? सोनभद्र जिला है, जैसा कि आप देख सकते हैं मैप के माध्यम से। ये देखिए सबसे दक्षिणी जिला जो है क्या है? सोनभद्र है। क्लियर?
सोनभद्र की सीमाएं जो है दोस्तों वो चार राज्यों से टच करती है, जैसे कि आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश से, छत्तीसगढ़ से, झारखंड से और बिहार से। ठीक है, तो आप इस प्रकार याद रख सकते हैं कि सोनभद्र की जो सीमाएं हैं वो चार राज्यों से टच करती है। ओके,
फिर मैं बात करूं दोस्तों सबसे पूर्वी सीमा, तो सबसे जो पूर्वी सीमा होगा दोस्तों ये क्या हो जाएगा? ये देखिएगा, ये हो जाएगा बलिया। क्या हो जाएगा? बलिया हो जाएगा, ठीक है, बलिया हो जाएगा। और जो सबसे पश्चिमी सीमा हो जाएगा दोस्तों ये हो जाएगा क्या? ये हो जाएगा शामली। क्या हो जाएगा? शामली हो जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं शामली को। क्लियर? तो उत्तर से दक्षिण जो इसकी लंबाई है 240 किलोमीटर है और पूरब से पश्चिम जो है ये 650 किलोमीटर है। तो आप इसे याद रख सकते हैं। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि आखिर उत्तर प्रदेश की सीमाएं की बात करें तो कौन से जो स्टेट है कितने उससे स्टेट कौन उससे कितने डिस्ट्रिक्ट टच करते हैं उत्तर प्रदेश के, ये हम देखेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे सबसे पहले यदि मैं बात करूँ तो सबसे पहले हिमाचल प्रदेश का, तो हिमाचल प्रदेश से मात्र एक जिला टच करता है, ठीक है, वो है कौन? सहारनपुर, ठीक है, याद रखेंगे हिमाचल प्रदेश से अपने उत्तर प्रदेश की बस एक जिला टच करती है, वो है सहारनपुर। फिर मैं बात करूं हरियाणा का, तो हरियाणा से छह जिले टच करते हैं, ठीक है, हरियाणा से छह जिला टच करता है। दिल्ली से दो जिला टच करेगा, ठीक है, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर, ओके। और फिर मैं बात करूं राजस्थान से, तो राजस्थान से दो जिले टच करते हैं, मथुरा और आगरा, ओके। उसके बाद मैं बात करूं उत्तराखंड का, तो उत्तराखंड से सात जिला टच करता है, नेपाल से सात जिला टच करता है, ठीक है, बिहार से सात जिला टच करता है। इधर ध्यान देंगे, उत्तर उत्तराखंड से, उत्तराखंड से, नेपाल से, बिहार से सात सात जिला टच करता है, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूं झारखंड से, तो झारखंड से एक जिला टच करता है, छत्तीसगढ़ से एक जिला टच करता है, मध्य प्रदेश से सर्वाधिक ग्यारह जिला टच करता है, ठीक है। तो आप इसे आप याद रख सकते हैं, ठीक है। और प्रदेश के सबसे कम जिला जो है एक को स्पर्श करने वाला जिला कौन सा है, तो ये है ललितपुर, ये भी आप याद रखेंगे। अपने प्रदेश का मात्र जो ललितपुर जो है बस एक ही जिला से टच करती है, वो कौन है? झांसी से, ठीक है, ये भी आप याद रख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट मैप में। तो नेक्स्ट मैप जो है हमारा दोस्तों ये है उत्तर प्रदेश का भौतिक विन्यास के बारे में, ठीक है, कि जो है शिवालिक क्षेत्र, भाबर क्षेत्र, यमुना क्षेत्र, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यदि मैं बात करूं यहाँ पे ध्यान देंगे, ठीक है ना, तो सबसे उत्तर में जो है ना ये जो क्षेत्र आपको दिख रहा है ये क्या है, शिवालिक तलहटी है, ठीक है, तलहटी है। यदि आपसे पूछ लेगा मैप के माध्यम से, ठीक है ना, आपको प्रश्न दे देगा तो आप देख चूज कर लेंगे कि शिवालिक तलहटी कहाँ पे है। फिर उसके बाद जस्ट आएगा भाबर तराई का प्रदेश, ठीक है, भाबर एवं भाबर एवं खादर भी इसको बोलते हैं, ठीक है, भाबर का क्षेत्र आ जाएगा, ये सब देख सकते हैं आप, ठीक है। फिर गंगा यमुना का दोआब आ जाएगा, ये भी बीच वाला, ठीक है, गंगा यमुना का दोआब आ जाएगा।
उसके बाद जो आएगा सबसे लास्ट में वो आएगा दक्षिण का पठारी प्रदेश। तो आप इस प्रकार जो है इस मैप को याद रख सकते हैं। ओके, चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम में। अगला जो हमारा मैप है वो है उत्तर प्रदेश का वर्षा वितरण, ठीक है, वर्षा वितरण। तो देखिए वर्षा वितरण की यदि मैं बात करूं तो यहाँ तो मध्यम वर्षा होगी, तो मध्यम वर्षा जो है सबसे ऊपर क्षेत्र में यानी सबसे नॉर्थ में, ठीक है, नॉर्थ में और ईस्ट में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में जो है पूरे क्या होगा, मध्यम वर्षा होगा। फिर निम्न वर्षा बीच वाले क्षेत्र में, ठीक है, बीच वाले क्षेत्र में निम्न वर्षा, और अति अल्प वर्षा जो है ये सबसे साउथ क्षेत्र क्षेत्र में, ठीक है, तो ये आप याद रख सकते हैं। फिर हम लोग बढ़ते हैं अगले मैप में। तो अगला मैप जो हमारा है ये है उत्तर प्रदेश वन रिपोर्ट के बारे में, ठीक है, कि जो है कुल वनावरण क्षेत्र क्या है, कितना प्रतिशत है। तो कुल वनावरण क्षेत्र की यदि हम बात करें दोस्तों तो कुल वनावरण क्षेत्र जो है वह चौदह हजार आठ सौ सत्रह दशमलव आठ नौ है, ठीक है, इतना कुल वनावरण क्षेत्र है वर्ग किलोमीटर में। और इसका टोटल प्रतिशत कितना है तो वह है सिक्स पॉइंट वन फाइव प्रतिशत, पूरे देश का सिक्स पॉइंट वन फाइव प्रतिशत जो है उत्तर प्रदेश में वन पाया जाता है। ओके, अब हम यहाँ पे बात करें दोस्तों तो यहाँ पे देखेंगे सर्वाधिक जो है, सर्वाधिक वन क्षेत्र कहाँ है तो है सोनभद्र में, ठीक है, कहाँ पे है दोस्तों, सोनभद्र में है, ठीक है। और यदि हम सब सबसे न्यून न्यूनतम की बात करें तो न्यूनतम वाला जिला कौन सा हो जाएगा, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, सबसे न्यूनतम वाला कौन सा हो जाएगा, ये हो जाएगा संत रविदास नगर, ठीक है, सबसे सबसे कम वाला हो जाएगा संत रविदास नगर, ठीक है, जो कि न्यूनतम वन क्षेत्र वाला, न्यूनतम वन वन क्षेत्रफल प्रतिशत वाला जिला भी यही है, आप इसे याद रख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले मैप में। तो अगला मैप हमारा है उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले वनों के प्रकार। ये तो हो गया ऊपर वन कितने प्रतिशत है, कहाँ सर्वाधिक है, सबसे कम कहाँ है, ठीक है। अब हम पाए जा, अब देखते हैं कि वनों के प्रकार कौन कौन से उत्तर प्रदेश में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन होगा, ठीक है, उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन जो है देख सकते हैं आप उत्तर के क्षेत्र में होगा, ठीक है, ये सब क्षेत्र में हो जाएगा उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। और बीच में हो जाएगा उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, क्या हो जाएगा, शुष्क पर्णपाती वन। और जो सबसे साउथ वाला क्षेत्र है वहां हो जाएगा कटीली झाड़ियां। तो ये आप याद रख सकते हैं, तीन प्रकार के वन यहाँ पे पाए जाते हैं। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम में। तो अगला डायग्राम हमारा जो है यह है उत्तर प्रदेश के पक्षी विहार के बारे में। क्लियर, पक्षी विहार के बारे में तो देख लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले यदि मैं बात करूं दोस्तों उत्तर प्रदेश का ओखला पक्षी वन्यजीव विहार, तो ये कहाँ है, गौतम बुद्ध नगर में है, ठीक है। ओखला पक्षी विहार कहाँ है दोस्तों, गौतम बुद्ध नगर में है, आप देख सकते हैं मैप के माध्यम से। फिर देखेंगे शेखा झील पक्षी वन्यजीव विहार कहाँ है, शेखा झील पक्षी वन्यजीव विहार कहाँ है, तो यह अलीगढ़ में। कहाँ है दोस्तों, अलीगढ़ में है। फिर पटना पक्षी, पटना वन्यजीव, पटना पक्षी वन्यजीव विहार कहाँ है, जो कि उत्तर प्रदेश का सबसे छोटा है, ये भी आप याद रख सकते हैं। ये कहाँ है, ये है एटा जिला में, ठीक है, क्लियर। फिर हम बात करेंगे दोस्तों फिर हम बात करेंगे सम, समान पक्षी वन्यजीव विहार का, ठीक है, समान पक्षी वन्यजीव विहार का, तो ये कहाँ है? मैनपुरी में है। कहाँ है दोस्तों? मैनपुरी में है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। कहाँ पे है? मैनपुरी में। ओके, यहाँ पे देखिए मैनपुरी में है समान पक्षी विहार। और उसके बाद मैं बात करूं लाख बहोसी पक्षी वन्यजीव विहार का, तो यह है कन्नौज में। कहाँ है? कन्नौज में है। हरदोई में कौन सा है? तो सांडी पक्षी वन्यजीव विहार। सांडी पक्षी विहार कहाँ है? हरदोई में है, ठीक है। ऐसे ही करके आप मैप से याद रख सकते हैं इसको, एक दो बार देखिएगा ना तो याद हो जाएगा। फिर है पार्वती अरंगा पक्षी वन्यजीव विहार। पार्वती अरंगा पक्षी विहार कहाँ है दोस्तों? तो यह है गोंडा में। कहाँ है? गोंडा में है। फिर है बखीरा पक्षी वन्यजीव विहार। बखीरा पक्षी विहार कहाँ है? संत कबीर, कबीर नगर में है, संत कबीर नगर में है। क्लियर। फिर हम बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों, फिर हम बात करेंगे यहाँ पे जयप्रकाश नारायण जो है सुरहाताल पक्षी पक्षी वन्यजीव विहार कहाँ है? तो यह है बलिया में। कहाँ है दोस्तों? बलिया में है, ठीक है। कहाँ है? बलिया में है। फिर हम बात करेंगे प्रतापगढ़ में कौन सा है? तो प्रतापगढ़ में देख सकते हैं यहाँ पे प्रतापगढ़ में जो है दोस्तों है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी वन्यजीव विहार। कहाँ है? प्रतापगढ़ में है। रायबरेली में कौन सा है? रायबरेली में है समसपुर पक्षी वन्यजीव विहार, ठीक है। रायबरेली में कौन सा है? समसपुर पक्षी वन्यजीव विहार है। उन्नाव की बात करेंगे तो उन्नाव में कौन सा है? शहीद चंद्रशेखर आजाद नवाबगंज पक्षी वन्यजीव विहार। फिर बात करेंगे महोबा में, तो महोबा में है विजयनगर पक्षी वन्यजीव विहार, ठीक है, महोबा में। और आगरा और एटा में कौन सा है? आगरा और एटा में है सूर सरोवर पक्षी वन्यजीव विहार, ठीक है। चलिए तो बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम में। अगला डायग्राम जो हमारा है दोस्तों ये है उत्तर प्रदेश के वन जीव विहार के बारे में, ठीक है। उत्तर प्रदेश के वन जीव विहार, उत्तर प्रदेश में वन जीव विहार की कुल संख्या कितनी है, ठीक है, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले अगले मैप में। तो देखिए है जो ये है हस्तिनापुर वन जीव विहार। हस्तिनापुर वन्यजीव विहार जो है दोस्तों ये है मुजफ्फरनगर, हापुड़, बिजनौर और अमरोहा में, ठीक है। तो ये है हस्तिनापुर वन्यजीव विहार। फिर हम बात करेंगे किशनपुर वन्यजीव विहार का, तो किशनपुर वन्यजीव विहार जो है लखीमपुर खीरी में है। फिर है कतरनिया घाट वन्यजीव विहार, ये है बहराइच में है, याद रखेंगे। फिर हम बात कर, बात करेंगे सोहेलवा वन्यजीव पक्षी विहार का, तो ये तीन डिस्ट्रिक्ट में फैला हुआ है, श्रावस्ती, बलरामपुर और गोंडा में, ठीक है। फिर हम बात करेंगे दोस्तों सुहागी बरवा वन्यजीव विहार का, तो सुहागी बरवा वन्यजीव विहार कहाँ है? महाराजगंज में है, ठीक है, महाराजगंज में है। फिर हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे आ, आ, राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ये प्रश्न पूछा जाता है। तो राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार जो है आगरा और एटा इटावा में फैला हुआ, इटावा में, ठीक है, आगरा इटावा में फैला कौन सा है? तो यह है राष्ट्रीय चंबल वन्यजीव विहार, ठीक है। फिर हम बात करेंगे ललितपुर में कौन सा है, तो ललितपुर में है महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। बांदा में है रानीपुर वन्यजीव विहार, बांदा में कौन सा है? रानीपुर वन्यजीव विहार। वाराणसी में है कछुआ वन्यजीव विहार, ये भी आप याद रखेंगे, कछुआ वन्यजीव विहार कहाँ है? तो ये वाराणसी में। चंदौली में कौन सा है? चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार, ये तो नाम से याद हो जाएगा, चंदौली चंद्रप्रभा, ठीक है। मिर्जापुर और सोनभद्र में है कैमूर वन्यजीव विहार, ठीक है। कैमूर वन्यजीव विहार ऐसा नहीं है कि बिहार में है, बिहार में टिक कर दीजिएगा, ये कहाँ है? मिर्जापुर और सोनभद्र में है।
अगला जो हमारा डायग्राम है दोस्तों ये है उत्तर प्रदेश नदी तंत्र के बारे में, ठीक है। तो नदी तंत्र के बारे में थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो देखिए मेनली जो हम बात करेंगे दो बड़ी नदी कौन कौन सी है उत्तर प्रदेश में, तो एक तो हो जाएगी गंगा नदी, ठीक है, एक कौन सा हो जाएगी दोस्तों, एक हो जाएगी गंगा रिवर और दूसरी हो जाएगी यमुना रिवर, क्लियर। तो गंगा की यदि हम सहायक नदी की बात करें दोस्तों, गंगा की जो है सहायक नदी की बात करें तो गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, यमुना है, क्लियर। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है दोस्तों, तो ये है यमुना नदी, क्लियर। ये ये आप याद रखेंगे। अब गंगा में फिर देखेंगे कौन कौन सी डायरेक्ट नदी आकर के मिल रही है, तो है रामगंगा नदी, ठीक है, रामगंगा नदी मिल रही है डायरेक्ट। फिर गोमती नदी डायरेक्ट मिल रही है गंगा में, फिर शारदा नदी जो है डायरेक्ट मिल रही है गंगा में। फिर शारदा की भी सहायक नदी है घाघरा नदी, राप्ती नदी और नारायणी नदी, ठीक है, ये तीनों याद रखेंगे। और ये जो है शारदा डायरेक्ट गंगा से मिलती है, क्लियर। उसके बाद फिर हम बात करें दोस्तों यमुना की सहायक नदी का, तो यहाँ पे ध्यान देंगे थोड़ा सा, यमुना की सहायक नदी का हम बात करेंगे तो यमुना की सहायक नदी हो जाएगी चंबल नदी, सिंध नदी, बेतवा नदी, केन नदी और टोंस नदी, ठीक है, ये पांचों जो है ये यमुना की सहायक नदी है, क्लियर। उसके बाद फिर हम बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे बात करेंगे फिर सोन नदी जो है और रिहंद नदी, ये भी आकर के गंगा में डायरेक्ट मिल जाती है, ओके। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम की ओर। अगला डायग्राम जो है हमारा दोस्तों ये है उत्तर प्रदेश की प्रमुख झीलों के बारे में, ठीक है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख झील, और यहाँ से प्रश्न भर भर के पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इस मैप को तो आपको बहुत अच्छे से करना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले अब हम बात करेंगे सुखताल झील का। सुखताल झील का यदि हम बात करेंगे तो सुखताल झील, शुक्रताल झील कहाँ है? शुक्रताल झील जो है मुजफ्फरनगर में है। कहाँ है दोस्तों? मुजफ्फरनगर में है। फिर हम बात करेंगे शेखा झील का, तो शेखा झील कहाँ है? अलीगंज, अलीगढ़ में है। फिर बात करेंगे गौर झील का, तो गौर झील कहाँ है? रामपुर में है, क्लियर। फिर बात करेंगे फुलहर झील का, तो फुलहर झील कहाँ है? पीलीभीत में है। फिर है बड़ा ताल गोखुर झील, तो ये कहाँ है? शाहजहांपुर में है। फिर है दाहर एवं भिजवाना झील, दाहर एवं भिजवाना झील कहाँ है? हरदोई में है। फिर बात करेंगे चितौड़, चितौरा झील, जिसको कि प्रयाग झील भी कहते हैं, कहाँ है? बहराइच में है। चितौरा और प्रयाग झील कहाँ है? बहराइच में है। फिर सीतापुर में कौन सी झील है? तो सीताकुंड एवं चक्रकुंड है, ठीक है। चक्रकुंड के बारे में पूछा जाता है, तो सीतापुर एवं चक्रकुंड कहाँ है? सीतापुर में है, ठीक है। करेला झील की हम बात करेंगे तो करेला झील कहाँ है? लखनऊ में है, याद रखेंगे लखनऊ में कौन सी झील? करेला झील है। फिर दरबन झील कहाँ है दोस्तों? अयोध्या में है। दरबन झील कहाँ है? अयोध्या में है। फिर गोरखपुर में कौन सी झील है? गोरखपुर में है रामगढ़ ताल और चिलवा ताल, ठीक है। रामगढ़ ताल और चिलवा ताल कहाँ है? ये है गोरखपुर में, ओके। फिर हम बात करेंगे राजा का बांध, भोजपुर और लौंदी ताल कहाँ है? तो ये है सुल्तानपुर में, याद रखेंगे कहाँ है? सुल्तानपुर में, क्लियर। फिर हम बात करेंगे दोस्तों मथुरा में, तो मथुरा में कौन सी झील है?
मथुरा में ध्यान देंगे, मथुरा में हो जाएगा राधा कुंड, कुसुम कुंड, नौ झील, कोकिला कुंड, कृष्णा कुंड और मानसी गंगा कुंड। ये सब जो है कहाँ है? ये सब है मथुरा में। क्लियर। आगरा में है कीठम, कौन सा है? कीठम, जिसको कि सूर सरोवर बोला जाता है। कीठम क्या है? सूर सरोवर। कीठम कहाँ है? आगरा में। ठीक है। कन्नौज की बात करेंगे दोस्तों तो कन्नौज में है देवरिया ताल। कौन सा है? देवरिया ताल। इटावा में सरसई ना, नावर एवं भाखा झील कहाँ है? इटावा में। झांसी में कौन सी है? बरुआ सागर और लक्ष्मी ताल। बरुआ सागर लक्ष्मी ताल कहाँ है? झांसी में है। फिर हम बात करेंगे कानपुर नगर में तो कौन सा है? मोती झील और बल्हापारा। मोती झील और बल्हापारा याद रखेंगे। फिर बात करेंगे महोबा में तो महोबा में है मदन सागर, बेला सागर जो कि कृत्रिम झील है, कृति कृति सागर, विजय सागर और रहेला सागर, ये सब कहाँ है? महोबा में है, तो याद रखेंगे। फिर बात करेंगे उन्नाव में तो उन्नाव में कौन सा है? नवाबगंज झील है। रायबरेली में कौन सा है? रायबरेली में जो है दोस्तों ये है समसपुर झील है। फिर कौशाम्बी में है अलवारा झील है, ठीक है। मिर्जापुर में टांडा दरी है, ठीक है, जिसको कि दरार गर्त भी कहते हैं। फिर वाराणसी में कौन सा है? आंधी तौल है, ठीक है। और बलिया में सुरहा ताल है, ठीक है। तो आप इस प्रकार जो है याद रख सकते हैं। तो इस डायग्राम को एक बार फिर से देखिएगा, क्लियर। चलिए बढ़ते हैं अगले डायग्राम की ओर। तो अगला डायग्राम है दोस्तों यह है उत्तर प्रदेश के रामसर स्थल के बारे में, जो कि आर्द्रभूमि वेटलैंड है, ठीक है। तो मुजफ्फरपुर और बिजनौर में भी है। तो है हैदरपुर आर्द्रभूमि मुजफ्फरनगर व बिजनौर की सीमा पर स्थित है। हैदरपुर आर्द्रभूमि कहाँ है? मुजफ्फरनगर और बिजनौर के सीमा पर है, क्लियर। फिर है ऊपरी गंगा नदी ब्रिज घाट से नरौरा तक, यह है बुलंदशहर में। फिर है समान पक्षी विहार, ये भी है मैनपुरी में। सांडी पक्षी विहार हरदोई में, ठीक है। पा, पार्वती अरंगा पक्षी विहार गोंडा में। फिर आप बात करेंगे बखीरा पक्षी वन्यजीव विहार, तो यह है, यह जो है संत कबीर नगर में है, ठीक है, बखीरा पक्षी वन्यजीव विहार। फिर हम बात करेंगे रायबरेली में, तो रायबरेली में है समसपुर पक्षी विहार, जो कि वेटलैंड है, समसपुर पक्षी विहार। उन्नाव में है नवाबगंज पक्षी विहार, ठीक है, कौन सा है? नवाबगंज पक्षी विहार। इटावा में है सरसई नवाब झील और आगरा में है सूर सरोवर। तो इस प्रकार आप इसे याद रख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले मैप की ओर। तो अगला मैप जो है दोस्तों यह है उत्तर प्रदेश के प्रमुख नदियां, अपवाह एवं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के बारे में, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं हम इस मैप को। तो सबसे पहले यदि हम बात करें दोस्तों, तो सबसे पहले हम बात करेंगे गंगा नदी का, ठीक है। गंगा नदी को देख सकते हैं यहाँ पे, ये रही गंगा रिवर, ठीक है, देख सकते हैं आप गंगा नदी को, ये देखिए, ठीक है, दिख रहा है। चलिए तो गंगा नदी को यदि हम बात करें दोस्तों, तो गंगा नदी की प्रमुख नदियां तो मैं बता ही चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पे हम लोग जो है प्रमुख जो है परियोजना को परियोजना को देखेंगे। तो देखिए रामगंगा परियोजना जो है वो कौन सी नदी पे है? रामगंगा नदी पे है। याद रखेंगे रामगंगा परियोजना जो है कौन सी नदी पे है दोस्तों? ये जो है ये गंगा रा, रामगंगा नदी पे है। कौन सी नदी पे है? रामगंगा नदी पे है। फिर हम बात करेंगे शारदा प्रोजेक्ट गोमती नदी पर है। शारदा प्रोजेक्ट कौन सी नदी पे है? गोमती नदी पे है। क्लियर। फिर हम बात करेंगे गंडक परियोजना जो है नेपाल स्थित उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त परियोजना है, ठीक है। गंडक परियोजना गंडक नदी पर है, ओके। उसके बाद फिर हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे गोकुल बैराज परियोजना जो कि यमुना नदी पर है, ये तो पेयजल के लिए है, ठीक है। गोकुल बैराज परियोजना यमुना नदी पे है, ठीक है। उसके बाद फिर हम बात करेंगे दोस्तों तो माता टीला बांध बेतवा नदी पे है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। माता टीला बांध पूछा जाता है, बेतवा नदी पर है। भौधा बांध बीरमा नदी पर है, ठीक है। अर्जुन बांध अर्जुन नदी पर है, ठीक है। राजघाट बांध जो है बेतवा नदी पर है और ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना है, ये भी याद रखेंगे। फिर जो है मेजा जलाशय बांध बेलन नदी पर है, ठीक है। कौन सी नदी पे है? बेलन नदी पे है। गोविंद बल्लभ पंत सागर परियोजना जो है पिपरी, ये कहाँ है? रिहंद नदी पे है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले मैप की ओर। तो अगला मैप हमारा जो है दोस्तों ये है उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांध के बारे में, ठीक है। बांध से भी प्रश्न पूछा जाता है। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग प्रमुख बांध को। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों, तो सबसे पहले जो हमारा बांध हो जाएगा, ध्यान देंगे थोड़ा सा, हाँ, तो ये हो जाएगा अफजल अफजलगढ़, हरबली और मध्य गंगा बैराज, ये है बिजनौर में, ठीक है। ये सब बांध है कौन से, और जो अफजलगढ़ है ये रामगंगा नदी पर है, हरबली बांध जो है रामगंगा नदी पर है और मध्य गंगा बैराज जो है गंगा नदी पर है। क्लियर। फिर हम बात करेंगे बनबासा बैराज जो कि शारदा नदी पर है पीलीभीत में, ठीक है, याद रखेंगे। फिर सुहेली बैराज सुहेली नदी पर है लखीमपुर खीरी में। गिरजा बैराज घाघरा नदी पर है बहराइच में। फिर है राप्ती बैराज राप्ती नदी पर श्रावस्ती में, ठीक है। उसके बाद फिर हम बात करेंगे वन वन गंगा बैराज राप्ती नदी पर है सिद्धार्थ नगर में, ठीक है। फिर है अहरौरा बांध गहराइच नदी पे है वाराणसी में, ठीक है, वाराणसी में है ये। अहरौरा बांध कहाँ है? गहराइच नदी पर है वाराणसी में, याद रखेंगे। फिर हम बात करेंगे मिर्जापुर में कौन कौन सा बांध है, तो ये है जीर्णो बांध जीर, जिरगो नदी पर, जिरगो बांध जिरगो नदी पर, अहरौरा बांध गहर, गहराई नदी पर, ठीक है, गराई नदी पर, मेजा बांध बेलन नदी पर, बधवा बांध जो है अधवा बांध जो है अधवा नदी पर और सिरसी बांध जो है बखेरी नदी पर है। क्लियर। तो आप इसे याद रख सकते हैं। फिर हम बात करेंगे चंदौली में, तो चंदौली में जो है दोस्तों ये मूसाखंड बांध है कर्मनासा नदी पर, चंद्रप्रभा बांध जो है चंद्रप्रभा नदी पर है। सोनभद्र में कौन सा है? कन्हर बांध है कन्हर नदी पर, ठीक है, कन्हर कन्हर नदी पर जो है कन्हर बांध है। फिर हम बात करेंगे चित्रकूट में, तो ये है गढ़वा बांध, ठीक है। फिर महोबा की बात करेंगे तो महोबा में है सलारपुर हो जाएगा करदरिया नदी पर और अर्जुन बांध हो जाएगा अर्जुन नदी पे। तो ये प्रश्न पूछा जाता है अर्जुन बांध के बारे में, ठीक है, महोबा में है।
फिर हमीरपुर की बात करेंगे तो मौधा बांध है बिरमा नदी पर। झांसी की यदि हम बात करेंगे तो बेतवा नदी पर है परीक्षा बांध, माता टीला बांध और कुछ सुकमा डुकमा बांध, सुकमा डुकमा बांध बेतवा नदी पर। पथराइच और सुखनाई नदी पर स्थित है पथराई बांध, ये भी आप याद रख सकते हैं। ललितपुर की यदि हम बात करेंगे तो ललितपुर पर जो हो जाएगा ये जमीनी बांध, जमीनी नदी पे, रोहिणी बांध, रोहिणी नदी पे, शहजाद बांध, शहजाद नदी पे, गोविंद सागर शहजाद नदी पे, सजनाम, सजनाम पर और राजघाट बेतवा पे, ठीक है। आप इस प्रकार इसे याद रख सकते हैं। अब हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के लघु व कुटीर उद्योग के बारे में, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सहारनपुर में। तो सहारनपुर में जो है दोस्तों यहाँ पे ध्यान देंगे, ठीक है ना। सहारनपुर में मैप में बड़ा कर देता हूँ, आप यहाँ देख लेंगे। सहारनपुर में जो है हो जाएगा लोहे का बाट, लकड़ी पर नक्काशी, माचिस, सिगरेट, हथकरघा, सूती वस्त्र, ये सब उद्योग कहाँ है? सहारनपुर में है, ठीक है। मुजफ्फरनगर की बात करेंगे दोस्तों तो मुजफ्फरनगर में है कम्बल निर्माण उद्योग और कागज उद्योग जो है कहाँ है? मुजफ्फरनगर में है, ठीक है। मेरठ की मैं बात करूंगा दोस्तों तो मेरठ में हो जाएगा कागज उद्योग, खेल का सामान उद्योग और दिया सिलाई का उद्योग, ये सब हो जाएगा कहाँ? मेरठ में। बिजनौर की बात करेंगे तो हथकरघा उद्योग, सूती वस्त्र, कम्बल निर्माण, लकड़ी की नक्काशी, ये सब उद्योग कहाँ है? बिजनौर में है, ठीक है। मुरादाबाद की बात करूंगा दोस्तों तो जो है पीतल का बर्तन के लिए फेमस है मुरादाबाद, आपको मालूम होगा। रामपुर जो है चाकू के लिए फेमस है। बरेली जो है दिया सलाई उद्योग, दरी लकड़ी फर्नीचर, बेंत की छड़ी, ये सब के लिए बरेली पर प्रसिद्ध है। फिर मैं बात करूंगा दोस्तों शाहजहांपुर का, तो शाहजहां जो है दोस्तों दरी निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। फिर हम बात करेंगे दोस्तों आगे, यहाँ ध्यान देंगे, फिर हो जाएगा गाजियाबाद। गाजियाबाद हो जाएगा सिगरेट उद्योग, चीनी उद्योग, चीनी मिट्टी उद्योग के लिए, सिगरेट उद्योग के लिए कहाँ है फेमस? गाजियाबाद है, ठीक है। बुलंदशहर की बात करेंगे तो चीनी मिट्टी उद्योग है बुलंदशहर में। अलीगढ़ में बात करूँ ताला उद्योग बहुत ही महत्वपूर्ण है, ताला उद्योग अलीगढ़। मथुरा जो है ताला उद्योग है मथुरा, मथुरा में भी, ठीक है ना। फिर हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे लखनऊ का, तो लखनऊ का ध्यान देंगे, लखनऊ हो जाएगा जरी व चिकन का काम के लिए प्रसिद्ध है। फिर है अंबेडकर नगर, हथकरघा व सूती वस्त्र उद्योग धंधा के लिए प्रसिद्ध है। गोरखपुर की मैं बात करूंगा दोस्तों तो गोरखपुर जो है जूट उद्योग है। अंबेडकर नगर में तो हथकरघा व सूती वस्त्र उद्योग है। देवरिया की मैं बात करूंगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा देवरिया का, देवरिया में जो है घरेलू सजावटी सामान पर बुनाई के लिए, कढ़ाई के लिए, रेडीमेड कपड़ों के लिए प्रसिद्ध है देवरिया। आजमगढ़ की मैं बात करूंगा तो आजमगढ़ का जो है हथकरघा व सूती वस्त्र उद्योग के लिए है, ठीक है। वाराणसी की मैं बात करूंगा तो जरी व चिकन, फर्नीचर, गलीचा निर्माण, लकड़ी के खिलौने के लिए वाराणसी प्रसिद्ध है। जौनपुर की मैं बात करूंगा तो जौनपुर जो है इत्र के लिए और सुगंधित तेल के लिए प्रसिद्ध है। मिर्जापुर की मैं बात करूंगा तो ये हो जाएगा दरी उद्योग, ऊनी वस्त्र उद्योग, गलीचा उद्योग, ठीक है, ये सब याद रखेंगे। फिर हम बात करेंगे संत रविदास नगर का, तो ये है गलीचा निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। फिर हम बात करेंगे आगे यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तो कानपुर नगर का, तो कानपुर नगर जो है दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है, चमड़ा उद्योग, जूट उद्योग, ऊनी वस्त्र उद्योग, होजरी उद्योग और औषधि निर्माण के लिए। और झांसी की मैं बात करूंगा तो झांसी हो जाएगा औषधि निर्माण के लिए, जालौन जो हो जाएगा हाथ से कागज यानी कालपी के लिए। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम में। तो अगला जो डायग्राम है दोस्तों ये है उत्तर प्रदेश के प्रमुख शोध संस्थान के बारे में, ठीक है। यहाँ से भी जो है प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग सबसे पहले सहारनपुर को। तो सहारनपुर में जो है दोस्तों वो central pulse and papers research institute जो है स्कूल ऑफ पेपर, ठीक है, जिसको स्कूल ऑफ पेपर कहते हैं, कहाँ है? ये है सहारनपुर में, याद रखिएगा। फिर हम बात करेंगे गाजियाबाद का। तो गाजियाबाद में, बाद में जो है दोस्तों ये है खाद्य अनुसंधान एवं मानकीकरण प्रयोगशाला, कहाँ है? ये है गाजियाबाद में। मेरठ की मैं बात करूंगा तो यहाँ है रिसर्च स्टेशन है, सेंट्रल पोटैटो रिसर्च सेंटर कहाँ है? तो ये भी मेरठ में है दोस्तों। बुलंदशहर की मैं बात करूंगा तो बुलंदशहर में जो है केंद्रीय कांच एवं सिरामिक, ठीक है, सिरामिक अनुसंधान व प्रसार केंद्र है, ठीक है। फिर बात करेंगे बरेली का, तो बरेली में जो है पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान है, national research centre for meat है, सेंट्रल एवियन, ठीक है, एवियन यानी पक्षी रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है? बरेली में है। लखीमपुर खीरी की मैं बात करूंगा तो लखीमपुर खीरी में एक केंद्रीय पशु प्रजनन फार्म है, ठीक है। फिर हम बात करेंगे दोस्तों सीतापुर में, तो सीतापुर में ध्यान दीजिएगा, सीतापुर में जो है रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ थर्मोलॉजी है, क्या है? थर्मोलॉजी सीतापुर में है। उसके बाद लखनऊ की मैं बात करूंगा दोस्तों तो लखनऊ में जो है सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट है, पशु जैविक औषधि संस्थान है, सेंट्रल मैंगो रिसर्च इंस्टीट्यूट है, नेशनल बोटान बोटेनिक रिसर्च इंस्टीट्यूट है, central institute for sub tropic horticulture है, बीरबल साहनी इंस्टीट्यूट है, नेशनल बॉटेनिक गार्डन है, सुदूर संवेदन उपयोग केंद्र है, national institute of social studies है और आयुर्वेदिक रिसर्च सेंटर। ये सब कहाँ है? ये सब लखनऊ में है, ठीक है, याद रखेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखेंगे अमेठी में राजीव गांधी पेट्रोलियम इंस्टीट्यूट है, बहुत महत्वपूर्ण है, ये प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। फिर है जो संत रविदास नगर में है भारतीय कालीन औद्योगिक संस्थान है। प्रयागराज की मैं बात करूंगा दोस्तों तो प्रयागराज में जो है हरीश, हरीश, हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान है, जीबी पंत सामाजिक विज्ञान अनुसंधान संस्थान है, कहाँ है? ये है प्रयागराज में। राज, रायबरेली की मैं बात करूं तो रायबरेली में जो है दोस्तों इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान अकादमी है, राजीव गांधी विमानन विश्वविद्यालय है, Rajiv Gandhi institute of tech, technology है, ठीक है। ये सब कहाँ है? ये सब ध्यान दीजिएगा, ये सब है रायबरेली में। कानपुर नगर की मैं बात करूं तो कानपुर नगर में जो हो जाएगा दलहन अनुसंधान संस्थान, Indian institute of sugar technology, central textile institute, फिर भारतीय चमड़ा रंगाई एवं जूता संस्थान, Indian institute of technology IIT, ठीक है। फिर केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान चेन्नई की इकाई है, ठीक है, केंद्रीय चर्म अनुसंधान संस्थान ये भी जो है कानपुर में है।
उसके बाद मैं बात करूँ दोस्तों झांसी का, तो झांसी में कौन सा है? चारागाह एवं चारा अनुसंधान है, ठीक है, चारागाह एवं चारा अनुसंधान है। आगरा में है national Jalma institute for leprosy, ठीक है, लेप्रोसी है। फिर बात करेंगे नेशनल पैराशूट कॉलेज कहाँ है, ये भी आगरा में है। मथुरा की मैं बात करूंगा तो केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ है दोस्तों? मथुरा में है, ठीक है, आप इसे याद रख सकते हैं। फिर गौतम बुद्ध नगर की मैं बात करूंगा तो यहाँ पे है बीबी गिरी नेशनल लेबर इंस्टीट्यूट है, राष्ट्रीय आपदा मोचन बल मुख्यालय है, national institute for cancer prevention and research कहाँ है, ये सब गौतम बुद्ध नगर में है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम की ओर। तो अगला जो डायग्राम है दोस्तों ये है प्रमुख उत्तर प्रदेश के प्रमुख खनिज संस्थान के बारे में, ठीक है। तो कौन से खनिज संस्थान कहाँ पाया जाता है देख लेते हैं हम लोग एक बार में। तो झांसी की मैं बात करूंगा, ठीक है ना, झांसी का तो झांसी में है कांच बालू, पोटास लवण, सेलखड़ी, एस्बेस्टस, जिप्सम, डायस्पोरा, डायस्पोर और फेल्सपार है, ठीक है। महोबा की मैं बात करूंगा तो महोबा में क्या पाया जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैप में थोड़ा सा जूम करता हूँ। चलिए महोबा को आप देख सकते हैं, महोबा में जो है पायरोफिलाइट है, डायस्पोर है और ग्रेनाइट है। कहाँ है? ये है महोबा में। ललितपुर की मैं बात करूंगा, पायरोफिलाइट हो जाएगा, रॉक फॉस्फेट हो जाएगा, तांबा हो जाएगा, प्लेटिनम हो जाएगा, यूरेनियम हो जाएगा, डायस्पोर हो जाएगा और ग्रेनाइट हो जाएगा। क्लियर। फिर मैं बात करूंगा दोस्तों हमीरपुर का, तो हमीरपुर में हो जाएगा पायरोफिलाइट हो जाएगा, सेलखड़ी हो जाएगा, जिप्सम हो जाएगा, ग्रेनाइट ग्रेफाइट हो जाएगा और डायस्पोर हो जाएगा। बांदा की मैं बात करूंगा तो बांदा में बॉक्साइट, डोलोमाइट, कांच बालू, पोटास लवण, रॉक फॉस्फेट, हीरा, मैग्नेसाइट, चाइना क्ले और ओकर गिरू, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूं दोस्तों चित्रकूट का, तो चित्रकूट में जो है कांच बालू, और प्रयागराज की मैं बात करूं तो पोटास लवण और कांच बालू। मिर्जापुर में ग्रेफाइट, बोराइट्स, चा, चाइना क्ले, चूना पत्थर, हीरा, संगमरमर और एस्बेस्टस, ठीक है। सोनभद्र की मैं बात करूं दोस्तों तो सोनभद्र में आप देख सकते हैं कोयला जो कि सिंगरौली प्रसिद्ध है, पोटास लवण, संगमरमर, चाइना क्ले और बेराइट्स, ये सब सोनभद्र में है। चंदौली की मैं बात करूं दोस्तों तो चंदौली में बॉक्साइट, ठीक है, बॉक्साइट हो जाएगा, डोलोमाइट हो जाएगा, पोटास लवण हो जाएगा और मैग्नेसाइट हो जाएगा। तो ये सब है चंदौली में पाया जाता है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम की ओर। क्लियर। तो अगला डायग्राम जो है दोस्तों है उत्तर प्रदेश ऊर्जा संस्थान के बारे में, ठीक है। चलिए देख लेते हैं हम लोग। तो उत्तर प्रदेश में एनटीपीसी उत्पादन केंद्र कहाँ है? तो ये है गौतम बुद्ध नगर में। क्लियर, गौतम बुद्ध नगर में है। ओके, फिर दादरा ताप ताप विद्युत परियोजना कहाँ है? गौतम बुद्ध नगर में है। उत्तर प्रदेश में एनटीपीसी उत्पादन केंद्र कहाँ है? दादरा ताप विद्युत परियोजना गौतम बुद्ध नगर। आमला ताप विद्युत परियोजना कहाँ है? ये जो है बरेली में है, ठीक है। उसके बाद मैं बात करूंगा ऊंचाहार ताप विद्युत परियोजना कहाँ है? तो ऊंचाहार रायबरेली में हो जाएगा। कहाँ हो जाएगा? रायबरेली में हो जाएगा। फिर टांडा ताप विद्युत परियोजना जो है दोस्तों ये हो जाएगा अंबेडकर नगर में हो जाएगा। औरैया ताप विद्युत केंद्र जो हो जाएगा ये औरैया में हो जाएगा। क्लियर, कहाँ हो जाएगा? औरैया में हो जाएगा।
फिर है शक्तिनगर सुपर ताप विद्युत परियोजना और रिहंद ताप विद्युत परियोजना जो है दोस्तों ये कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये हो जाएगा आपका सोनभद्र में। और सोनभद्र में फिर हम बात करेंगे यहाँ पे मेजा ताप विद्युत, विद्युत केंद्र का, तो ये हो जाएगा प्रयागराज में। क्लियर। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे। तो आगे आप देखेंगे पनकी ताप विद्युत परियोजना कहाँ है, तो ये है कानपुर नगर में। ठीक है, पनकी ताप विद्युत परियोजना कानपुर नगर में। हरदुआगंज ताप विद्युत परियोजना जो कि 1942 में बना था, निर्माण रूस के सहयोग से हुआ था, ये अलीगढ़ में है। ठीक है, आप इसे याद रख सकते हैं। फिर नरौरा, फिर ध्यान देंगे यहाँ पे नरौरा परमाणु केंद्र उन्नीस सौ इक्यानवे में निर्मित है, 220 से 220 मेगावाट क्षमता के दो संयंत्र कार्य, कार्यरत है, 220 220 का। ठीक है, उसके बाद फिर हम बात करेंगे झांसी में, तो झांसी में है परीक्षा ताप विद्युत परियोजना, ललितपुर में है माता टीला जल विद्युत परियोजना, राजघाट जल विद्युत परियोजना जो कि मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। ओके, फिर सोनभद्र की बात करेंगे तो सोनभद्र में है ओबरा ताप विद्युत केंद्र और अनपरा ताप विद्युत केंद्र, और फिर ओ, ओबरा जल विद्युत केंद्र और रिहंद बांध जल विद्युत परियोजना। तो ये सब है सोनभद्र। ऐतिहासिक स्थल जैसे कि मेरठ, तो मेरठ जो है दोस्तों आलमगीरपुर पता होगा मेरठ के बारे में कि यहाँ जो है कपास उगाने के साक्ष्य मिले हैं, कहाँ से, आलमगीरपुर से। ठीक है, आलमगीरपुर से कपास उगाने के साक्ष्य मिले हैं। फिर हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे आ, संत कबीर नगर का, तो संत कबीर नगर जो है लहुरादेव प्राचीनतम कृषि के साथ कहाँ से मिला है, लहुरादेव से मिला है। फिर महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्माण कहाँ हुआ था, तो कुशीनगर में हुआ था, ये आप याद रख सकते हैं। क्लियर, आगे बढ़ते हैं तो आगे देखेंगे फिर यहाँ पे प्रतापगढ़ को देख लेंगे तो जो है सराय नहाय नहा, नाहर राय मिला है जो कि चौदह समाधान के साथ मिला है यहाँ से, तथा महदहा, ठीक है, महदहा जो है गर्ताबास के साथ हड्डियों के आभूषण एवं मृग ऋण के छल्लों की माला यहीं से मिला है। ठीक है, कहाँ से मिला है, महदहा से। फिर हम बात करेंगे प्रयागराज, चौपान मांडो, झोपड़ियों एवं मिट्टी के बर्तन के अवशेष मिले हैं चौपानी मांडो से। फिर कोलडिहवा जो है चावल के प्राचीनतम साक्ष्य प्रयागराज कोलडिहवा से मिला है। वाराणसी की मैं बात करूंगा दोस्तों तो वाराणसी सारनाथ, महात्मा बुद्ध का प्रथम उपदेश, धर्मचक्र परिवर्तन जो कहलाया, ठीक है, वाराणसी संबंधित है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग अगले डायग्राम की ओर। तो अगला जो डायग्राम है दोस्तों ये है हमारा उत्तर प्रदेश के महाजनपद से संबंधित। ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो देखिए सबसे पहले यदि मैं बात करूं दोस्तों पंचाल महाजनपद का, इसकी राजधानी कहाँ थी, तो पंचाल की राजधानी थी अहिछत्रक। ठीक है, अभी पंचाल जो पंचाल है वो है बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद में फैला हुआ, तो आप इसे याद रख सकते हैं। ठीक है, फिर हम बात करेंगे कुरु महाजनपद जिसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ थी, तो इंद्रप्रस्थ है बागपत, गाजिया गाजियाबाद, मेरठ और गौतम बुद्ध नगर में फैला हुआ है कुरु महाजनपद। ठीक है, फिर बात करेंगे मथुरा का, तो मथुरा जो है शूरसेन महाजनपद, इसकी राजधानी मथुरा थी शूरसेन महाजनपद की। क्लियर। फिर हम बात करेंगे दोस्तों कोसल महाजनपद की, तो इसकी राजधानी श्रावस्ती थी। ठीक है, कहाँ थी, श्रावस्ती। और यह भी कहाँ फैला हुआ, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, अयोध्या और अकबरपुर में यहाँ पे ये फैला हुआ है। फिर हम बात करेंगे मल महाजनपद की, तो मल महाजनपद जो है इसकी राजधानी कुशीनगर थी, अभी वर्तमान में देवरिया और कुशीनगर में फैली हुई है। क्लियर। फिर हम बात करेंगे दोस्तों काशी महाजनपद की, तो काशी महाजनपद की राजधानी वाराणसी थी। क्लियर, वाराणसी थी। और यह भी कहाँ फैली हुई है आप इसे देख सकते हैं, तो ये है संत रविदास नगर, वाराणसी, चंदौली, मिर्जापुर, यहाँ पे ये फैली हुई है। क्लियर ना। फिर हम बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे आ, वत्स की, ठीक है, वत्स का, तो वत्स जो है इसकी राजधानी कौशाम्बी, अभी फैली हुई है कौशाम्बी, प्रयागराज, ठीक है, ये आप याद रख सकते हैं। फिर हम बात करेंगे चेदी महाजनपद, जिसकी राजधानी शक्तिमती थी, ठीक है, कहाँ है शक्तिमती, ये फैली हुई थी ललितपुर, झांसी, महोबा, बांदा, चित्रकूट, यहाँ पे ये फैली हुई थी। चलिए बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट मैप, तो नेक्स्ट मैप है प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान एवं संग्रहालय, ठीक है। चलिए देख लेते हैं हम लोग। राजकीय स्वतंत्रता संग्रहालय उन्नीस सौ छियानवे में मेरठ में बनी है, ठीक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय एवं पुस्तकालय 2004 रामपुर में है, ठीक है। फिर हम बात करेंगे लखनऊ में, तो लखनऊ में है लोक कला संग्रहालय, भारत खंडे गीत संगीत संस्थान, राज ललित कला अकादमी, फिर भारतेंदु नाट्य अकादमी, उत्तर प्रदेश संगीत नाटक अकादमी, राष्ट्रीय कथक संस्थान, लोक एवं जनजाति कला एवं संस्कृति संस्थान, ये सब कहाँ है? लखनऊ में है। क्लियर। अयोध्या की बात करेंगे तो अयोध्या में है अंतर्राष्ट्रीय राम कथा संग्रहालय एवं आर्ट गैलरी, अयोध्या शोध संस्थान, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी में होती है, कहाँ है? अयोध्या में है। सिद्धार्थनगर की बात करेंगे तो सिद्धार्थनगर में है राजकीय बौद्ध राजकीय बौद्ध संग्रहालय। कुशीनगर की बात करेंगे दोस्तों तो कुशीनगर में है राजकीय बौद्ध संग्रहालय, ठीक है, कुशीनगर में भी है राष्ट्रीय बौद्ध संग्रहालय। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आगे है गोरखपुर, ठीक है, तो गोरखपुर में जो है दोस्तों, गोरखपुर में हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, गोरखपुर में हो जाएगा राजकीय बौद्ध संग्रहालय, राजकीय बौद्ध संग्रहालय। फिर है वाराणसी, तो वाराणसी में हो जाएगा लाल बहादुर शास्त्री स्मृति संग्रहालय, जो कि 2018 में स्थापित हुआ है। सुल्तानपुर में हो जाएगा जैन जैन जैनपदीय संग्रहालय, ठीक है। फिर हम बात करेंगे झांसी में तो राजकीय संग्रहालय। फिर बात करेंगे हम दोस्तों यहाँ पे कन्नौज में, तो कन्नौज में हो जाएगा राजकीय पुरातत्व संग्रहालय। फिर फर्रुखाबाद में राजकीय पुरातत्व संग्रहालय निर्माणाधीन है। फिर हम बात करेंगे मथुरा में, तो मथुरा में हो राजकीय जैन संग्रहालय जो कि 2003 में बना है, और राजकीय संग्रहालय उन्हें अठारह सौ चौहत्तर में बना। तो आप इस प्रकार याद रख सकते हैं। और अंतिम डायग्राम है दोस्तों उत्तर प्रदेश की प्रमुख जनजातियां के बारे में, ठीक है। तो कौन सी जनजाति कहाँ पे पाए जाते हैं, इससे भी प्रश्न भर भर के पूछा जाता है, तो ठीक है। तो बिजनौर के यदि मैं बात करूँ दोस्तों, तो बिजनौर में जो है मही महीगीर महीगीर और बुक्सा जनजाति कहाँ है दोस्तों, ये है बिजनौर में, ठीक है। थारू जनजाति लखीमपुर खीरी, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, ये सब यहाँ पे है थारू जनजाति, ठीक है। फिर हम बात करेंगे दोस्तों खरवार का, तो खरवार है देवरिया में, बलिया में और गाजीपुर में, ठीक है, ये भी आप याद रखेंगे। ललित ललितपुर की मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो है सहरिया जनजाति है, कौन सा? सहरिया है, ठीक है। वाराणसी में चेरो जनजाति है। मिर्जापुर में बात करेंगे तो गोंड, धुरिया, नायक, ओझा, पठारी, राजगोड़, पंखा और खरवार जनजाति है, ठीक है। और सोनभद्र की बात करेंगे तो सोनभद्र में कर्मा, बरह, बरहिया, बैगा, पंखा, पनिका, अग-, अगरिका, पठारी, चेरो, भुइया और खरवार जनजाति है, ठीक है। तो इस प्रकार दोस्तों हम लोग डायग्राम को कंप्लीट किए हैं और हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा और इस वीडियो को एक से दो बार और देख लीजिए, ठीक है, तो आपको पूरे डायग्राम से याद हो जाएगा। ओके, चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। बस वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों से भी इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका फायदा हो सके। और हाँ, पीडीएफ यदि प्राप्त करना है तो हमारे Telegram ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। जय हिंद।